हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपनी किचिन, इंडो वेस्ट किचिन में, आज़म इंडो वेस्ट किचिन में बनाने जा रहे हैं उड़द की धुलीवी दाल इस उड़द की दाल को मैं बिना प्याज टमाटर के बनाऊंगी और ये उतना ही अच्छा टेस्ट देगी जितनी प्याजो टमाटर की दाल देती है बलकि उससे भी अच्छा देगी मैं इसमें कुछ अलग तरह के मसाले यूज़ करूँगी जो आप दाल में नहीं डालते हों है तो आपकी दाल बहुत अच्छी बनेगी और इस दाल को दो-तिम बार दो कर हम आदा घंटे के लिए भीगो देंगे इतने हमारी दाल भीगेगी इतने हमें एक कटोड़ी लेंगे और उसमें हम कुछ मसाले तयार करेंगे आदा चमच दाल चीनी का पाउदर आदा चमच पिसी, सोट, अधरक्का पाउडर, जिंजर पाउडर, एक बड़ा चम्मच, पिसा, धनिया, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च, अच्छे से मिक्स कर लें इसको, अब जितने तेर हमारी दाल भीगती है, उतनी देर ही ये मसाले भीगने चाहि हम इन 4 मसालों को भीगो देंगे, डाल चेनी, सोट, धनिया और मेज, पानी जादा भी न डालें, डस ऐसा रखें, इसको हम साइड में रख देंगे, दाल हमारी भीग गई है, इसको मैंने अच्छे से दोह लिया है, अब हम एक कूकर लेंगे, वैसे तो ये दाल हांडी में खुले में बनती है, लेकिन उसमें बहुत वक्त लगता है, तो हम इसको पहले कूकर में करेंगे, तो हम इस दाल को डाल देंगे, ये जितनी दाल है, उसका डबल इसमें आप पानी डालिए, थोड़ा सा नमध डाल देंगे, और बहुत जरासी हल्दी, सिर्फ कलर चेंज कर करने के लिए कि हल्दी का यूजम बाद में करेंगे हमारी दाल आदा गंटा भीग चुकी है हमें इसको खुले में पकाना है तो हमें इसमें सिर्फ एक सिट्टी लगानी है दाल को चेक कर लेते हैं दाल हमारी सोफ्ट हो गई होगी पानी भी इसमें परफेक्ट है हल्दी हमने थोड़ी कमी डाली थी एक बार चेक कर लेते हैं दाल हमारी सोफ्ट हो गई है 100% तो नहीं हुई है, लेकिन 60% सोफ्ट हो गई है, कड़ाई में हम 2 चमच देशी घी डालेंगे, इतने हमारा घी गरम होता है, इतने हम दही को मत लेते हैं, ये मैंने 1 कटोरी से थोड़ी सी कम दही ली है, इसको हम मिक्सी में डाल कर एक बार चला लेंगे, बस एक ही बार चलाएंगे, अगर हम इसको चमच से मैस करेंगे, तो दही की फुटकी रह जाएगी, तो इसलिए मिक्सी में आप इसको एक बार चला लेंगे, एक बड़ी इलाइची लेंगे, इसको हम कूट लेंगे, इसको डाल देंगे, वन फोर्थ चमच यानि की चोथाई चमच हमलदी डाल देंगे, एक चमच गरम मसाला डाल देंगे, फिर हम इस दाल को इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करें इसको, अगर आपकी डाल थोड़ी से खड़ी है, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसको डख दीजी, हमने नमक इसमें कम डाला था तो थोड़ा सा नमक और डाल दीजिए पावत ने टेश्ट के अनुसाथ और इसको ढखकर करीब पाच बिनदे तक पकाईए जाल चेक कर लेते हैं अब इसमें हम यह दही डाल देंगे जो हमने मिक्सी में डाल कर चलाई है यह मलाई है फ्रेस मलाई इसको भी मिक्सी में डालेंगे आधा डालेंगे और इसको भी एक बार घुमा लेंगे इसको भी डाल देंगे पतली गाड़ी आप अपने हिसाब से रख लें वैसे यह बिल्कुल परफेक्ट है अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे अब हम इसमें दही और मलाई डाल चुके हैं उसके बाद हम इसमें यह जो मसाला हमने भीगो कर रखा था वो डाल देंगे और इसको हम ढखकर एक से दो मिनट पकाएंगे डाल हमारी पक रही है इसको हम साइड में रख देते हैं अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे दो चम्मच बेसी घी डालेंगे आधा चम्मच जीरा दो छोटी इलाईची इनको हम कूट लेंगे थोड़ा सा हीन डाल देंगे गैस को बंद कर देंगे थोड़ी सी लाल मिर्स डालेंगे और इस तड़के को हम इसमें डालेंगे तुरंट इसको हम ढख देंगे और दो से तीन मिनट हम इसको ढखा रहने देंगे उड़द की धुली दाल हमारी तैयार हो गई है ये देखे कितनी अच्छी बनी है ये खाने में लाजबाब होगी ऐसी दाल आपने नहीं खाई होगी आप इस दाल को प्राठे के साथ या फिर चावल के साथ खाईए बहुत अच्छी लगेगी तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप मुझे जरूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक और सबिस्क्राइब करना ना भूले देखिए कलर भी कितना अच्छा लग रहा है हमने इसमें प्याज और टमाटर भी नहीं डाला है तो आप इसको इंजोई करिए और अपने कमेंट करना ना भूले आप चाहें तो इस पर थोड़ी सी मलाई डाल देए